हेलो एवरीवन, आज बनाने जा रही हूँ रुई जैसे सॉफ्ट kadhi pakora. इसके लिए मैंने लिया है अढ़ाई सौ ग्राम बेसन, बारीक कटा हुआ प्याज, हरी मिर्ची, धनिया पत्ती, Ajwain और नमक। इसे अच्छे से पानी के मदद से Batter को मिक्स करके तैयार करें। टू टू थ्री मिनट्स के लिए इसे मिक्स करते रहें और इधर एक कढ़ाई में चढ़ा दें सरसों के तेल गर्म होने के लिए गैस पर। ये देखिए Batter बन के तैयार हो गया और सारे पकौड़े को ऐड करें कढ़ाई में। जब ये दोनों साइड से गोल्डन फ्राई हो जाए, वन मिनट्स के बाद दोनों साइड से ये गोल्डन फ्राई हो जाएगा। इसे आप एक कटोरी में अलग से रखकर तैयार कर लें। ये इधर आपको बनाना है Batter. उसके लिए चार बड़े चम्मच बेसन लें, खट्टी दही लें, हरी मिर्ची ऐड कर सकते हैं। यहाँ मैं ले रही हूँ Regular Salt, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर और कश्मीरी लाल मिर्च। धनिया पत्ती ऐड करने के बाद इस Batter को मिक्स करते रहें। यहाँ पे बिल्कुल लम्स फ्री रहना चाहिए। बेसन और दही को अच्छे से मिक्स करें और इधर आप चढ़ा दें कढ़ाई। और यहाँ पे मैं जब अच्छे से आप इसे चलाते चलाते एकदम आपका फटना नहीं चाहिए। इसके बाद ऐड करें सारे पकौड़े को और इधर तड़के का पैन चढ़ा लें। इसमें ऐड करें सरसों का तेल, जीरा, कढ़ी पत्ता, कश्मीरी लाल मिर्च और इस तड़के को लगा दें आप। Thanks for watching my video.